औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ Saadia Sohail, आपकी दोस्त। अच्छा, मैं आज आपसे अपने ना बचपन का, स्टूडेंट लाइफ का एक बड़ा इंटरेस्टिंग वाक़या शेयर करना चाहती हूँ, क्योंकि जो मैं आपको वज़ाइफ बताने वजीफ़ा बताने वाली हूँ उसी से रिलेटेड है। एक दफ़ा ऐसे ही हम लोग दोपहर का टाइम था, घर पे दोपहर का खाना खा के, जैसे दोपहर में आप अब तो खैर वो ज़माने नहीं रहे, लेकिन हम दोपहर में अम्मियाँ डांट के लिटा दिया करती थी ज़बरदस्ती कि थोड़ी देर सो जाओ और उसके बाद उठकर स्कूल का काम करना। तो हम ऐसे ही लेट के थोड़ी देर लेटे हुए थे तो बाहर दरवाज़ा खटकने की आवाज़ आई। तो बड़ों में से कोई गया और उसके बाद से थोड़ा सा किसी के बोलने की ऊंची ऊंची आवाज़ आई। हम बच्चे भी, हमें तो सोने का बहाना चाहिए था कि हम सोने से जान छूट जाए, दोपहर में खेलने का दिल होता था। हम बाहर निकले तो एक बड़ा दरवेश से इंसान थे, जैसे हम इसे कहते हैं गले में मालाएं और वो चीज़ें पहनी हुई, और उनके साथ जो ख़वातीन थीं वो बड़ी अच्छे खाते पीते घर की लग रही थीं। उन्होंने दरवाज़ा खटकाया और वो अं, अंदर आ गए, एकदम दरवाज़ा खोलते ही। और मेरी वालदा ने पूछा कि जी आपको क्या काम है? मैंने कहा जी मुझे भूख लगी है, मुझे खाने को दे। अब हमारे यहाँ आम तौर पे ये होता है कि कोई दरवाज़े पे मांगने वाला आए तो हम उसको पैसे दे देते हैं, मकसद यही होता है कि शायद ये खाना मांग रहा है तो पैसे मांग रहा है। तो उसको जैसे ही मेरी वालदा ने पैसे पकड़ाए तो उन्होंने मुंह में डाल के वो चुबा के बाहर फेंक दिए। कहते इससे भूख नहीं उतरती, मुझे खाना दे, मुझे ये नहीं चाहिए। तो उनकी जो साथ ख़वातीन थी उन्होंने कहा ये अल्लाह लोग टाइप है, बहुत जगीरदार फैमिली से हैं, लेकिन ये बस इस तरह ही चल पड़ते हैं और हर एक के घर नहीं जाते। अगर ये आपके घर आए हैं और उन्होंने खाना मांगा है ना, तो ये बस समझे कोई आपको तोहफ़ा ही दे के जाएंगे। तो हमारी वालदा ने खाना दिया, उन्होंने खाना पेट भर के खाया, पानी पिलाया। तो उसके बाद ना मेरे वालिद साहब भी खड़े थे, अल्लाह उन्हें हज़ारों जन्नत नसीब करे। उन उन्होंने ना अपने एकदम से मेरे वालिद के हाथ में इतने से चावल रख दिए और कहा कि एनू तवीज़ बना के अपने, पंजाबी में कहा, अपने पर्स में रख लो, तेरा रिज़्क़ नहीं ख़त्म होता। ये कह के वो चले गए। अब हम बड़े वो उसमें कि ये क्या मामला है, हमने वो चावल अब्बू ने ऐसे लपेट के किसी कागज़ में ऐसे फोल्ड करके इसको टेप लगा के अपने वॉलेट में डाल दिए। और फिर हमने देखा कि वाकई अल्लाह ताला ने अब्बू के कामों में बहुत बरकत डाली और उस पर्स की बरकत से आखिरी दम तक हम में से किसी के पास भी पैसे ना हों तो अब्बू के पास से ज़रूर निकल आते थे। और हम अब्बू से कहते थे कि अब्बू क्या बरक़ात है भाई आपके पर्स की।
जब मैंने देखा, मैंने किसी बहुत बड़े आलम फ़ाज़िल से पूछा कि ये चावलों में ऐसी क्या चीज़ थी। उन्होंने कहा कि ये बड़ा ज़बरदस्त वजीफ़ा है, ये तुम अगर आगे बताओ और ये इसकी इजाज़त दे दो, आगे भी इजाज़त दे दो ताकि लोग कर सकें और तुम ख़ुद भी करके लोगों को दो। इससे तुम देखना रिज़्क़ में कैसे इजाफ़ा होता है और तुम्हारा पर्स जिसमें रखोगी वो ख़ाली नहीं होगा। तो जनाब ये वजीफ़ा फिर प्रैक्टिकली मैंने भी किया और जिसके फ़वाइद जिन लोगों को दिया बहुत ज़्यादा हुए। अल्लाह की तरफ से अल्लाह ताला कोई ना कोई गायबाना मदद रखता है और वो सिलसिला चल चलाता रहता है आपका। अब मैं आपको वजीफ़ा भी बता दूँ, बहुत आसान सा है, बिल्कुल मुख्तसर टाइम लगता है और आपने रोज़ रोज़ नहीं करना, एक दिन करना है। आपने चावल के, ये चावल थोड़ा छोटे हैं, ये chawal k 7 दाने ले लिए, जैसे मैंने सात दाने लिए हुए हैं। chawal k 7 दाने लेने ने आपने गिन कर, और इन पर आपने अव्वलो आखिर दुरूद पाक बावज़ू होके, ये रिक्वेस्ट है, जब भी वजीफ़ा करें, अल्लाह का कलाम पढ़ें तो बावज़ू, जो ड्यू रिस्पेक्ट होती है ना, हम हम मामूली ओहदेदारों से इतने इंस्पायर हो जाते हैं, क्योंकि मेरा तो पॉलिटिकल लाइफ है और मैं तो देखती हूँ ब्यूरोक्रेसी में हम लोग आ, आ, ये जो अफसरान होते हैं और नाम सुन के जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी है, ये है, वो है, इतने मुअद्दब हो जाते हैं, इतने प्रोटोकॉल फॉलो करते हैं, जी मिनिस्टर आ रहा है, सीएम आ रहा है, और जो सबसे बड़ी हस्ती है, और जब हम उसके हजूर पेश होते हैं तो हम सबसे बेज़ार हालत में, बुरे हुलिये में और बावज़ू ना होना, और ये ये गलत बातें हैं, इनको हमें समझने की ज़रूरत है। आपने बावज़ू होके इत्मीनान से पाक साफ़ जगह पे बैठना है। वही मेथड के यकीन नंबर वन के अल्लाह पाक की ज़ात पे यकीन कामिल और उसके कलाम पे यकीन कामिल, और इस एतक़ाद के साथ कि मेरा अल्लाह ही राज़िक है। चावल तो शायद एक सिंबॉलिक है कि रिज़्क़ का हिस्सा है, इसलिए शायद इस पे ये करते हैं कि इससे रिज़्क़ में बरकत रहती है, लेकिन नाम किसका है? मेरे रब का। आपने अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़कर तैंतीस बार, तैंतीस बार, सॉरी मैं तैंतीस, सत्तर बार, सत्तर बार, एक ग्यारह बार आपने एक चावल पकड़ना है इस तरह करके, उस पर आपने ग्यारह बार दुरूद पाक, फिर सत्तर बार अल्लाह का जो एक इस्म है उसकी सिफ़त है या रज़ाको, या रज़ाको, या रज़ाको पढ़ना है सत्तर बार। ग्यारह बार आपने दुरूद पाक पढ़ा, सत्तर बार या रज़ाको पढ़ा, फिर दुरूद पाक पढ़ा ग्यारह बार और उसको अलग रख दिया। इसी तरह एक एक करके आपने चावल लेने हैं। सात दानों पे आपने ग्यारह ग्यारह बार दुरूद पाक अव्वल आखिर और सत्तर बार या रज़ाको या रज़ाको रिज़्क़ देने वाला है, उसकी ये सिफ़त है, उसका ये नाम है। आप जब उसको प्यार से, मोहब्बत से, अकीदत से, हक से पुकारते हैं ना कि या रज़ाको या रज़ाको या रज़ाको, अपने अंदर वो खुशू खुज़ू कायम करें। आपने सत्तर बार ये सात चावलों पे आपने ये एक एक फ़ी चावल सत्तर बार या रज़ाको अव्वल आखिर ग्यारह ग्यारह बार दुरूद पाक आपने ये किसी पुड़िया में, मैंने तो अपने अब्बू को देखा था, कोई मलमल के कपड़ों में भी सी सकता है इसको, कोई चाहे तो लेदर में भी डाल के तवीज़ में भी डाल सकता है, कोई चाहे कागज़ में लपेट के उसके ऊपर टेप भी लपेट के अपने वॉलेट में, अपने पर्स में रख लीजिए। और फिर ये राज़िक की, जो राज़िक है सबको रिज़्क़ देने वाला है, फिर आप देखेंगे आपके रिज़्क़ में कैसे इजाफ़ा होगा, आपका पर्स कभी खाली नहीं होगा, अल्लाह की रहमत आप पे रहेगी और आप माशी मसाइल से बखूबी निकल सकेंगे। बहुत शुक्रिया, दुआ में याद रखें।